नमस्कार दोस्तों, बिंदास बोल में आपका स्वागत है। दोस्तों, दुनिया में जो चीज ऊपर जाती है वो नीचे भी आती है। अंग्रेजी का एक वर्ड है जिसे कहते हैं पीक पॉइंट। ये पीक पॉइंट भारतीय जनता पार्टी का खत्म हो चुका है। जब उसको 303 सीटें मिली थी वही उसका पीक पॉइंट था। बहुत सारे फैक्टर थे, लेकिन अटल बिहारी वाजपेयी और एल के आडवाणी इस पीक पॉइंट पर क्यों नहीं पहुँचे? क्यों अपने बल पर 272 सीटें नहीं ला पाए? क्यों आरएसएस का पूरा साथ होके भी, राम मंदिर का साथ होके भी कभी 272 सीटें नहीं ला पाए? एक्चुअली मैं आपको एक बात बताऊँ, Bharatiya Janata Party in its totality, जो टोटल है उसका, इज इक्वल टू 150 सीट्स, बस दैट्स ऑल। आप कहोगे तो फिर 300 सीट कहाँ से आती है? प्रश्न बड़ा अच्छा है। अगर भारतीय जनता पार्टी की औकात सिर्फ 150 सीटों की है भारत में, तो 300 सीटें कहाँ से आती हैं? ये 150 एक्स्ट्रा सीटें आती हैं एक शख्स के कारण जिसका नाम नरेंद्र मोदी है। वो कब कहता है कि आप कमल पर वोट दो? ना, वो नहीं कहता। उसने कब कहा कि आप भारतीय जनता पार्टी को वोट दो? वो नहीं कहता। वो कब कहता है कि आप भारतीय जनता पार्टी का परिवार हो? वो नहीं कहता। वो हमेशा कहता है कि आप मोदी का परिवार हो, आप मोदी को वोट दो। जो भी वोट दोगे वो मोदी के पास जाएगा, आप कैंडिडेट मत देखो। क्या ये अटल जी बोलते थे कभी? क्या ये आडवाणी जी बोलते थे? नहीं बोलते थे, क्योंकि उनको मालूम था कि वोट उनके नाम से नहीं पड़ेगा, लेकिन मोदी को पता है कि वोट मेरे नाम से पड़ेगा, इसलिए वो 150 सीटें एक्स्ट्रा जो इंडिया में उनको मिली, वो उनको अपने नाम के कारण, अपने जादू के कारण या अपने एक तिलस्म के कारण मिले। मैं जादू भी नहीं कहूँगा, तिलस्म कहूँगा। जो माया जाल उन्होंने बुना उसके कारण उन्हें वो 150 सीटें मिली। अब आप कहोगे कि क्या भारतीय जनता पार्टी में कोई दूसरा नरेंद्र मोदी पैदा नहीं हो सकता? अगर जनसंघ के समय से देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी में कोई नरेंद्र मोदी आज तक पैदा नहीं हुआ, सिर्फ एक यही है बस। क्या दूसरी इंदिरा गांधी भारत में पैदा हुई? नहीं हुई। कितने वर्ष हो गए इस बात को आज, आप सोचिए। अगर आज 4-5 दशक हो गए, कांग्रेस एक इंदिरा गांधी पैदा नहीं कर पाया, नहीं कर पाया, एक नेहरू भी पैदा नहीं कर पाया।
दरअसल अगर आप इतिहास को उठा के देखें तो आप पाएंगे कि किसी एक दुनिया के इतिहास को भी देखें तो किसी एक सौ साल में एक, जिसे क्या कहते हैं कि जिसमें सौ साला होता है, एक पूरा ब्लॉक हो जाए सौ साल का, एक शताब्दी वाला एक ब्लॉक हो जाए, तो किसी भी दल के लिए जो मर्क्यूरियल लीडर्स जो होते हैं वो एक तो ही होते हैं सौ साल के अंदर। अब उनके कार्यकाल चार साल के हों या पांच साल के हों, दस साल के हों, ये अलग बात है। सच कहा जाए तो ब्रिटेन में अब चुनाव होने जा रहे हैं चार तारीख को, तो कंजर्वेटिव पार्टी के नाम से आज भी लोग मार्गरेट थैचर को याद करते हैं। ये सही बात है। अगर आप जर्मनी में जाएं तो आपको लगेगा कि इस ये सेंचुरी जो है वो एंजेला मार्कल के बिना पूरी नहीं होती है। मर्क्यूरियल लीडरशिप, यानी कि ऐसे व्यक्ति जो इतिहास में अपना निशान छोड़ जाते हैं। नरेंद्र मोदी उनमें से हैं, मैं आपको बताऊं, निशान तो छोड़ दिया उन्होंने। पर क्या होता है ना कि कई बार भारत के संदर्भ में अगर देखा जाए, इवन जो राजा लोग भी आए हैं, तो एक अच्छा राजा के बाद दूसरा राजा कहीं आने के लिए कई बार सौ सौ साल का इंतजार किया है। भारत में जो डायनेस्टीज आई हैं, सौ सौ साल के बाद कोई एक अच्छा राजा मिला है, तो लंबे लंबे अंतराल के बाद ऐसा होता है कि कोई एक इन्फ्लुएंशियल लीडर आया हो, उसे बुरा भी हो सकता है, अच्छा भी हो सकता है, वो अलग बात है। अकबर भी आ सकता है और फिर लास्ट में औरंगजेब भी आ सकता है, तो दोनों चीजें हो सकती है उसमें। उसमें एक जहांगीर और जैसा एक अय्याश भी आ सकता है, ऐसी बात नहीं है। अब रही बात की इस बार भारतीय जनता पार्टी अगर हार गई तो मैं आपको यकीन से कुछ ऐसा कहने जा रहा हूं जो आज तक आपने नहीं सुना होगा। ये मैं अपने अनुभव और जो सारा इतिहास मैंने खंगाला है अंतरराष्ट्रीय और देसी जो है, उसके आधार पर कह सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी के जाने के बाद कई दशकों तक, मैं आपको बताऊं, अपने पैरों पर नहीं खड़ी होगी। ये फिर से लौटकर 150 पर आ जाएगी और 150 और 180 के बीच में ये स्ट्रगल करती रहेगी और कई बार ये 100 के नीचे भी आ जाएगी, कई बार 120 पे भी आ जाएगी, क्योंकि उसके पास वो लीडरशिप नहीं है जो उसको वो एक्स्ट्रा डेढ़ सौ सीटें दे सके। आप सोचिए, क्या ये डेढ़ सौ सीटें अमित शाह आपको दिलवा सकता है? ना। क्या अमित शाह वो लीडर बन सकते हैं जहां वो कहे कि आप ये सोचिए कि आप कमल के निशान पर नहीं बल्कि अमित शाह को वोट कर रहे हैं, तो क्या भारत में लोग अमित शाह के नाम से वोट करेंगे क्या? बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। हालात तो ऐसे कि अमित शाह गुजरात से बाहर कहीं से खड़े हो जाए तो चुनाव हार जाएंगे, मैं आपको बताऊं, ऐसी कंडीशन है। उन्हें तो सेफ सीट चाहिए गांधीनगर जैसी जीत। दरअसल नरेंद्र मोदी ने 2015 में जब अपनी प्रक्रिया स्टार्ट की BJP के साथ, 2014 में तो आ गए थे प्रधानमंत्री बन के, लेकिन 2015 में भोपाल में शायद एक सम्मेलन था तो भागवत ने सारे मिनिस्टर्स को बुलाया था और उससे पूछा था कि अपना रिपोर्ट कार्ड दो। मोदी भी वहाँ थे। बस मोदी को तभी एहसास हो गया कि मिनिस्टर मेरे हैं, प्रधानमंत्री मैं हूँ और मेरे से रिपोर्ट कार्ड कोई और मांग रहा है, ये मुझे मंजूर नहीं है। I cannot tolerate. बस उसके बाद जो उन्होंने BJP को कैप्चर किया है, अपहरण किया है, BJP उनके फौलादी शिकंजे के अंदर जकड़ कर रह गई। राजनाथ सिंह की टांगे कांपती है मोदी के नाम से, रविशंकर प्रसाद के होठ कांपते हैं मोदी के नाम से। कोई ऐसा मंत्री, कोई ऐसा एमपी नहीं जो जुबान खोलकर मोदी के सामने चल सके, बात कर सके। वो पीछे रखते, पीछे चलो, मेरे सामने आने की कोशिश मत करो। क्या राजनाथ सिंह आपको ऑल इंडिया चुनाव जितवा सकते हैं? Never. Gadkari never. Ravishankar Prasad never. Yogi never. मैं आपको एक बात यकीन से कह दूँ कि बिना मोदी के योगी जो हैं यूपी का चुनाव भी नहीं जीत सकते। आपको इसके लिए बहुत ज्यादा लंबे समय के इंतजार की आवश्यकता नहीं होगी। इतिहास अपने आप को दोहराता है कि जहाँ पर आपको अगले विधानसभा के चुनाव में योगी भी उन्हें उनकी पार्टी वहाँ उत्तर प्रदेश में मिट्टी में मिलती नजर आएगी, मिट्टी में। क्योंकि भारत में अब वो जो उफान था, एक धर्म का उफान, कि धर्म के आधार पर, हिंदू के आधार पर आपने वोट देना है, वो खत्म हो गया। और अपने जो मूल जड़ें थी भारत की, उस पर वापस आया कि हाँ, जातिवाद ही सब कुछ है और यहाँ पर जातिवाद सदियों से चला आ रहा है और वही इनकी सबकी डोज है। समाज ही ऐसा बना हुआ है, कोई क्या कर सकता है। अब इस चुनाव के अंदर भारतीय जनता पार्टी को मेजोरिटी मिलने की संभावना क्षीण है और मोदी के प्रधानमंत्री आने की संभावनाएँ भी क्षीण है। बेईमानी करके तो कोई कुछ भी कर सकता है, अब वो तो मोदी भी कर सकता है और कर भी रहा होगा, इसमें कोई शक वाली बात नहीं। लेकिन मैं आपको दावे से कह रहा हूँ कि मोदी के जाने के बाद आरएसएस भी सोचेगा, अब मैं दूसरा नरेंद्र मोदी कहाँ से लाऊं, क्योंकि दूसरा नरेंद्र मोदी कोई नहीं है। योगी जो हैं बहुत एक लिमिटेड किस्म के लीडर हैं, जिनकी अपील ले दे के सिर्फ उत्तर प्रदेश के अंदर है, उत्तर प्रदेश से बाहर नहीं है। वो अंग्रेजी का एक शब्द नहीं बोल सकते। साउथ में जाते हैं तो हिंदी में बात करते, तमिलनाडु में जाते तो हिंदी में बात करते, फिर उसको तमिल में तर्जुमा करना पड़ता है। जो आदमी डायरेक्ट संवाद नहीं कर सकता हिंदुस्तान में, वो राज भी नहीं कर सकता। मोदी एक एक्सेप्शन रहेंगे उस मामले में, इसमें कोई शक वाली बात नहीं। लेकिन एक बात तो तय है इस बार भाजपा हारी तो समझो कई दशकों तक भारत में भारतीय जनता पार्टी की वापसी नहीं होगी, क्योंकि कोई लीडर नहीं है इसके अंदर। क्योंकि मोदी ने सबसे पहले यही काम किया था कि सारी लीडरशिप की हत्या कर दो, खत्म कर दो। जैसे शी जिनपिंग हत्या कर देते हैं, पुतिन हत्या कर देते हैं, किम जॉन उंग हत्या कर देते हैं कि मुझे नंबर दो क्या, एक से लेकर सौ तक मुझे कोई नहीं चाहिए, एक से लेकर सौ तक मैं हूं। और ये एहसास दिला देते हैं अपने एमपी और एमएलए को कि तुम, तुम्हारी हस्ती कुछ नहीं है, तुम्हारी औकात कुछ नहीं है, मैं तुम्हें इस बात का हक भी नहीं देता कि तुम अपनी मर्जी से अपना लीडर चुन सको, क्योंकि तुम्हारे पास वो चॉइस नहीं है। चॉइस भी एक ही है, वो मैं हूं। मेरा ही नाम प्रपोज होगा और मुझे ही चुना जाएगा, दूसरा कोई नहीं होगा। जो व्यक्ति अपनी पार्टी के एमपी से ये हक छीन ले कि आप अपना लीडर नहीं चुन सकते, जो चुने हुए एमएलए से एक स्टेट के अंदर उनका हक छीन ले कि आप अपनी मर्जी से अपना सो कॉल्ड नेता नहीं चुन सकते, सीएम नहीं चुन सकते, वो मैं चुनूंगा, तो आप सोच सकते हो कि इस व्यक्ति का व्यक्तित्व भी बड़ा है, ऑरा भी बड़ा है, प्रभाव भी बड़ा है, लेकिन ये आदमी जाने के बाद एक ऐसा वैक्यूम सेट करके जाता है जिससे सदियों तक पार पाना बड़ा मुश्किल है। एक्चुअली इन देखा जाए तो नरेंद्र मोदी ने बहुत कुशलता के साथ भारतीय जनता पार्टी को दफन कर दिया, दफन कर दिया, इतनी गहरी कब्र के अंदर दफन कर दिया है कि वहां से भारतीय जनता पार्टी कई दशकों तक वापस नहीं आएगी, तब तक वापस नहीं आएगी जब तक कोई और इसको दूसरा नरेंद्र मोदी ना मिल जाए। आप कहोगे मैं ख्याली पुलाव पका रहा हूं, नहीं, मैं वो जमीनी हकीकत आपको बता रहा हूं जो आपको शायद कोई नहीं कहेगा और वो सिर्फ मैंने आपसे कही है। बस यही मुझे कहना। धन्यवाद आप सबका, बने रहिए हमारे साथ और फीडबैक दीजिएगा। शुक्रिया।